जन्पत संबल के चंदोसी में भीमराज सेना ने रैली निकाल कर देश में दलितों के साथ हो रहे अत्याचार के विरोध में प्रदर्शन किया जिस तरहां से देश भर में दलितों के साथ अत्याचार हो रहे हैं उसको लेकर डलितों में आक्रोश फैल रहा है जिसका डलित बेज भर में अपने अपने तरीकों से विरोध कर रहे हैं आपको बता दें जिस तरहां से राजस्थान के नागौर में एक दलित युवक पर चोरी का शक होने के बाद सवर्ण वर्ग के लोगों ने उसके साथ अमानवियता की हदे पार करते हुए पेचकस से प्राइवेट पार्ट में पेट्रोल डाल दिया था उसी को लेकर आजजन पर संभल की चंदोसी में भीमराज सेना ने शांती पून तरीके से रैली निकाल कर विरोध प्रदर्शन किया इस विशय में भीमराज सेना के सतीश प्रेमी ने बताया कि जिस तरह से देश और प्रदेश में दलितों के साथ जगन्ने अपराद हो रहे हैं जहबंध होने चाहिए और ऐसा करने वालों के विरुद सक्त से सक्त करवाही होनी चाहिए इसलिए आज हम इस आवाज के साथ उठे हैं कि हमारी आवाज भारत सरकार तक जाए और जिस बेखती के साथ तिवरी घड़ खटना हुई है उसके साथ सालीचा कड़ी उनके मुझनमों के लिए साचा मेले और उनके परिवार को आर्थिक साहथा मेले इसलिए अपना ही ये रहे हैं सरयाम उनको मारा पीटा जा रहा है सरयाम गुपतांगों में चरिया डाली जा रही है इससे जाधे खर्टना के इसलिए होगी हम के वली है चाहते हैं हम बावासाब परभुज बावासाब डॉक्टर फीम रावमिट करजी के नवी आई हैं हम सांथमूर तरीके से इसमें अपरादी घंडा जो खास करके द्रियटों में साथ हो रही है उनको तार्गट किया जा रही है वह घंडा है बंदगर्दे अने ताभावा साब के निलिवफज बहूत रहते इसमें पर देश की सरयकार को ब्रॉक्ट पहर कि पार जिर मतर पर तरो